Good morning dear viewers, I am Shivani Saxena, hope you are very well. So morning के सेवन ओ क्लॉक हो चुके हैं और today current affair का टाइम भी हो चुका है। सो, देखिए आज क्या है, आज है सेवन फैब, आज सेवन फैब है और आज के current affairs के बारे में हम लोग बात करेंगे अच्छे से। सो, चलिए बात करते हैं फर्स्ट न्यूज़ के बारे में। सो, देखिए आप सभी लोग जानते हैं जो गायिका है लता मंगेशकर, उनका बावन साल की उम्र में निधन हो चुका है। सो, जो गायिका हैं लता मंगेशकर, उनका 92 वर्ष की वो थी और उनका रविवार को मुंबई में निधन हो गया। जनवरी में कोविड नाइन्टीन संक्रमित होने के बाद उन्हें ब्रीच के कैंडी अस्पताल में उन्हें भर्ती कराया गया था और आईसीयू में इनका इलाज चल रहा था। जो दादा साहेब थे फल्के पुरस्कार और पद्म भूषण और भारतीय रत्न से सम्मानित मंगेशकर 36 से अधिक भारतीय विदेशी भाषाओं में गाने गा चुकी हैं। सो, देखिए काफ़ी दुख के साथ ये कहना पड़ रहा है कि जो लता मंगेशकर जी हैं उनका निधन हो चुका है। 92 वर्ष के इस टाइम पे थी और पिछले कुछ टाइम से चले आ रहे तो वो जैन में उन्हें तो कोविड नाइन्टीन से वो संक्रमित हो गई थी, तो उस टाइम से उनका ट्रीटमेंट चल रहा था कंटिन्यू और बीच में वो थोड़ा बहुत ठीक भी हो गई थी, लेकिन उनका अचानक से रविवार को निधन हो चुका है मुंबई में। सो इसके बारे में देखिए काफ़ी अच्छे से आपको पता होना चाहिए क्योंकि ये आपको पता है कि जो लता मंगेशकर जी थी उन्होंने 36 से भी अधिक भारतीय जो विदेशी भाषाएं थी उसमें वो गाने गा चुकी हैं। सो चलिए बात करते हैं हम यहाँ पे नेक्स्ट न्यूज़ के बारे में। पहली बार न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी के सिंगर टेलर स्विफ्ट में शुरू किया गया पाठ्यक्रम। तो इसमें बात की गई है कि जो पहली बार न्यूयॉर्क जो यूनिवर्सिटी है उसमें क्लाइव डेविस इंस्टीट्यूट से आधारित तौर पे गायिका टेलर पे अपना पाठ्यक्रम शुरू किया है। रोलिंग स्टोन को पत्रकार जो ब्रिटेनी स्पेनोस हैं तो उन्होंने वो पढ़ा रही हैं और साथ ही आपको ये भी पता होना चाहिए कि इसमें सुपर जो स्किल सेट है वो क्रिएटिविटी और सही ज़िंदगी के जो अन्य पहलू होते हैं पहलू को कवर इसमें किया जाएगा। विद्यार्थियों से बातचीत करने के लिए कथित तौर पे आमंत्रित किया गया है। सो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी में। सो इसके बारे में आपको अच्छे से नॉलेज होना चाहिए। चलिए बात करते हैं हम यहाँ पे थर्ड न्यूज़ के बारे में, जहाँ पे हमें बताया गया है कि जयपुर में बनाया जा रहा है विश्व का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम, सीएम गहलोत। तो देखिए यहाँ पे आपको ये बताया गया है जयपुर राजस्थान में प्रस्तावित एक नए स्टेडियम का शिलान्यास शनिवार को किया गया। इस मौके पे मुख्यमंत्री अशोक जी ने अशोक जी ने कहा कि हमारा प्रयास है कि प्रदेश में खेलने का वातावरण को तैयार हो और यहाँ पे प्रतिभाएं देश दुनिया में अपना पंचम लहराएं। इसी उद्देश्य के साथ जयपुर में जयपुर के पास जो चौम्प है वहाँ पे विश्व का तीसरा बड़ा स्टेडियम बनने जा रहा है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जिसके बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए और बाकी का जो भी इसकी नेक्स्ट अपडेट होगी वो मैं आप तक पहुंचा दूंगी। चलिए बात करते हैं हम यहाँ पे नेक्स्ट न्यूज़ की, जहाँ पे हमें बताया गया है शिक्षा मंत्रालय ने एम जगदीश कुमार को बनाया यूजीसी अध्यक्ष, प्रोफेसर सकलिनी बने एनसीईआरटी निर्देशक। सो देखिए, इसके बारे में भी आपको नॉलेज होना चाहिए, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं। देखिए, शिक्षा मंत्रालय ने शुक्रवार को विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने यूजीसी के अध्यक्ष और राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान को प्रशिक्षण परिषद एनसीईआरटी के निर्देशक पदों में नियुक्ति दे दी है, नियुक्ति देने की घोषणा की है। साथ ही आपको ये भी पता होना चाहिए कि जवाहरलाल नेहरू जी विश्वविद्यालय जेएनयू के कुलपति एम जगदीश कुमार को यूजीसी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। साथ ही अगर वहीं हम बात करें उत्तराखंड के जो हेमवती नंदन हैं बहुगुणा गढ़वाल, तो उनको विश्वविद्यालय में इतिहास के प्रोफेसर दिनेश प्रसाद सकलिनी को एनसीईआरटी के निर्देशक पे नियुक्ति किया गया है। तो देखिए, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। देखिए, ऑल जो न्यूज़ हैं सारी वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप उसको नोट कर लेना और साथ ही आप उसको रिवीजन भी कर लेना। बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट न्यूज़ की, जहाँ पे हमें बताया गया है कि भारत को 2023 में मिलेगा अपना डिजिटल रुपया। सो देखिए, ये जैसे कि मैं आपको बता चुकी हूँ इसके बारे में कि जो बजट तैयार किया गया है ये उसमें से एक मुख्य घोषणा थी कि डिजिटल रुपया तैयार किया जाएगा, तो उसी के बारे में नेक्स्ट अपडेट है जो आपको काफ़ी अच्छे से पता होना चाहिए। देखिए, भारत को अपनी आधारिक जो डिजिटल मुद्रा है 2023 की शुरुआत में वो मिल सकती है। यह मौजूदा समय में उपलब्ध किसी निजी कंपनी के संचालन वाले जो इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक जो वॉलेट हैं जैसी ही होगी, लेकिन इसके साथ जो सरकारी गारंटी जुड़ी होगी। एक शीर्ष सरकारी सूत्र ये जान के ये जानकारी दी है कि वित्त मंत्री जो निर्मला सीतारमण जी हैं, पिछले सप्ताह वित्त वर्ष 2022 और 23 का बजट पेश करते हुए कहा था कि जल्द ही केंद्र बैंक के समर्थन वाला डिजिटल रुपया पेश किया जाएगा। जैसा कि अभी मैंने न्यूज़ के स्टार्टिंग में आपको बताया था कि ये कब क्या गया था, जब 2022 और 23 का बजट को पेश किया गया था, तो उसमें से डिजिटल रुपये लाने की एक मुख्य न्यूज़ थी, एक मुख्य घोषणा थी जो आप लोगों को मैंने बताई थी। तो होप आप इससे अपडेट भी रहेंगे। तो होप आपको ये काफ़ी अच्छे से पता चल गया होगा। बाकी का जो भी नेक्स्ट अपडेट होगी वो मैं ले आऊँगी। और मैं नोट्स बनाने के लिए आपको शॉर्ट नोट्स बनाने के लिए इसीलिए ही बोलती हूँ कि अगर आप डेली का करंट को नोट करते हैं तो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल सिद्ध होता है। क्योंकि देखिए, अब जैसे कि मैंने आपको न्यूज़ में पढ़ाया था बजट के बारे में कि डिजिटल रुपया आएगा, अब उसके बारे में आप ये वाला नोट कर लीजिए। अब तब आप डेली रिवीजन करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छे से नॉलेज होगी। और जो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, अगर उसमें कोई भी current affairs से क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं तो आप उसको ईजीली फिल कर सकते हैं, ठीक है, इजीली आप उस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट न्यूज़ की। Hope you understand my talk. चलिए, हाँ, हम तो हम बात कर रहे थे यहाँ पे कि आठ साल बाद बदलेगा गूगल क्रोम का आइकन और प्लेटफॉर्म्स के हिसाब से होगा कस्टमाइज। सो देखिए, यहाँ पे मैं बताया गया है कि सर्च इंजन कंपनी गूगल की ओर से क्रोम ब्राउजर के को आठ साल में पहली बार मॉडर्नाइज करने के लिए आइकन डिज़ाइन से जुड़ा अपडेट दिया जा रहा है। साथ ही कंपनी इस बदलाव के साथ गूगल के मॉडर्न जो फ्रेज एक्सप्रेशन है उसको दिखाने वाली है। इस बदलाव के साथ ही ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए ब्राउज़र के लोगों के लिए ऑप्टिमाइज और कस्टमाइज किया जाएगा। कंपनी लगातार नए फीचर्स भी और अपने जो ब्राउज़र है उसमें भी शामिल कर रही है। सो ये भी आपको पता होना चाहिए कि ये जो बदलाव हो रहा है ये आठ साल बाद हो रहा है। साथ ही आपको इसके बारे में ये भी नॉलेज होना चाहिए कि जो नए नए फीचर्स है वो तो कंपनी कंटिन्यू लाती ही रहती है, साथ ही जो अपने ब्राउज़र है उसमें भी शामिल कर रही है। तो इसके बारे में भी आपको काफ़ी अच्छे से नॉलेज होना चाहिए। चलिए बात करते हैं हम यहाँ पे नेक्स्ट न्यूज़ की, जहाँ पे हमें बताया गया है कि आईसीसी ने 2022 पुरुष अंडर 19 विश्व कप टीम में किया ऐलान और उसमें तीन भारतीय हुए शामिल। तो देखिए काफ़ी अच्छी न्यूज़ है, काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। तो इसमें आपको ये पता होना चाहिए कि आईसीसी ने 2022 पुरुष अंडर 19 विश्व कप टीम में ऐलान किया है, जिसमें तीन भारतीय क्रिकेटर शामिल हैं। अंडर 19 विश्व कप में भारत को पांचवा खिताब दिलाने वाले यश धूल को कप्तान बनाया गया है, जबकि जो राज बाबा हैं उनको विक्की ओसवाल अन्य जो दो भारतीय हैं टूर्नामेंट में सर्वाधिक रन बनाने के लिए डोबल जो विविश एक तरीके से उन्हें टीम में तीसरे नंबर पे बल्लेबाज हैं। तो देखिए इसके बारे में भी आपको नॉलेज होना चाहिए कि जो आईसीसी है 2022 में, तो उसमें क्या हुआ है कि जो 19 विश्व कप है तो उसके अंडर में भारतीय तीन लोगों को उसमें शामिल किया गया है, भारतीय तीन तीन भारतीय उसमें शामिल हैं। साथ ही आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो भारत को पांचवा खिताब दिलाने वाले हैं वो उनका नेम क्या है, यश धूल है। तो इसके बारे में भी आपको नॉलेज होना चाहिए। तो ऑलमोस्ट जो आपकी टुडे न्यूज़ थी वो कंप्लीट हो चुकी है। today current affairs की हम लोग क्लास कंप्लीट कर चुके हैं। होप कि आप लोगों ने इसको नोट कर लिया होगा। अगर आप लोग देख रहे थे तो कोई दिक्कत नहीं, आप इसको नोट जरूर कर लेना, ओके, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है वो। सो, मुझे आप समझने की कोशिश कर रहे हैं और क्लास को कंटिन्यू अटेंड करते हैं बिना स्किप किए। अगर आप क्लास लेते हैं सो आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं स्किप होने वाला है। सो प्लीज़ thank class को डेली अटेंड कीजिए। देखिए जो भी मैम पॉलिटिकल पॉलिटिकल साइंस देती हैं, राजनीति शास्त्र की, तो आप उसे भी कंटिन्यू वॉच कीजिए, क्योंकि current affairs में पॉलिटी से भी काफ़ी क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं। साथ ही आपका इकोनॉमिक्स जो रजत सर आपको क्लास देते हैं, तो आप लोगों को सभी सब्जेक्ट के बारे में बहुत ही अच्छे से नॉलेज होना चाहिए, तब भी आप किसी एग्ज़ाम को क्लियर कर पाएंगे। क्योंकि आप जानते हैं कि आज के टाइम में कंपटीशन बढ़ता ही जा रहा है और आगे बढ़ेगा ही, तो इसीलिए आपको नॉलेज अच्छी खासी होनी चाहिए, आपको बहुत अच्छी नॉलेज होना चाहिए, तब भी आप देखिए हर दिन कुछ नया सीखिए और हर दिन कुछ नया सीखिए, हर दिन अपने आप को प्रूव करिए कि आपने किया क्या। रात को सोने से पहले सोचिए कि आपने किया क्या है, और तब आपको लगे ना कि मेरे को ये नहीं करना चाहिए था और मैंने आज ये नहीं किया। सो उसको कल उठिए सुबह और सोचिए कि मुझे आज क्या करना है, उसी चीज़ को एनालिसिस कीजिए कि आज अपना बेस्ट दीजिए। तो इसीलिए आपको कंटिन्यू मेहनत करना है और मैं आपसे यही बोलती हूँ कि कंपटीशन बहुत टफ होता जा रहा है, तो आप अच्छे से तैयारी कीजिए, अपने टाइम को वेस्ट मत कीजिए। एक एक मिनट लाइफ की बहुत इंपॉर्टेंट होती है। सो एक एक टाइम, एक एक मिनट को आप लोग यूज़ कीजिए और यूटिलाइज़ कीजिए उस टाइम का और अच्छे से, काफ़ी अच्छे से पढ़िए। कोई भी हेल्प चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। कोई भी डाउट है स्टडी से लेके, अगर आप डिमोटिवेट होते हैं इस चीज़ से लेके कोई भी डाउट है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं उसका आंसर आप लोगों को दूंगी। लेकिन ऐसे मन में क्वेश्चन रख के डिमोटिवेट होके आप ना घूमिए तो ज़्यादा बेटर रहेगा। एग्ज़ाम की तैयारी कीजिए, पूरा फोकस उसी पे कीजिए। और कोई भी समझने में प्रॉब्लम आ रही है तो वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। सो मैं आपका आंसर ज़रूर दूंगी, promise. Okay, so thank you so much for watching this video. Take care.